दुनिया के सबसे खतरनाग गेनबास में से एक या क्या सकते हैं कि सबसे खतरनाग गेनबास ब्रेटली और उनका जब सामना सचिन तर्दूलकर करते थे तो फिर ये जो राइवल्री होती है इसे देखने के लिए हजारों की संक्या में लाफों की संक्या में जो लोग है वो पीवी सेट पर चिपके रहते थे और आपको याद भी होगा 1999 की बात करने 2008 की बात करने जब राइवल्री इन दोनों के बीच में पीक पर चलती थी गजब का क्वांटेस्ट होता था और in fact ये कहने में बिल्कुल भी अगर मैं कहूं तो गलत नहीं होगा कि सचिन तैंदुलक है और उन्होंने सचिन तैंदुलकर के उपर में नहीं लेकिन उन्हीं के ओपनिंग पार्टनर यानि की विरेंद सहवा के उपर में एक बड़ा बयान दे लिया और उन्हें का कि जब विरेंद सहवा का नाम आया जब हमने उनको बैटिंग करते वे देखा तो हमें लगा कि बही एक तो सचिन तेंदूलकर हमें परेशान कर रहे थे उनको आउट करना बड़ा मुश्किल है लेकिन एक और ऐसा खिलारी आया है वोस प्लिइंग लाइक लिटल मास्टर यानि कि सचिन तेंदूलकर की तरह खेल रहे हैं और वो भी ओपन करते थे तो फिर हमारा जो वर्कलोड है वो डवल पढ़ गया यानि कि पहले सचिन को आउट करो फिर सहवाग भी बिल्कुल उसी अंदास में खेलते थे जिस गेंदों को आप कहते थे कि बड़ी अच्छी गेंद है गुड लेंट से गेंद बाहर की तरफ निकल रही है लेकिन उस बल्लेबास का यानि कि सहवाग का माइनसे बहुत अलग होता था वो टेस्ट मैच की पहली गेंद पर भी छखका जड़ सकते थे यानि कि इतने अन्प्रेडिक्टिबल थे कि आप समझ नहीं पाते थे कि कहां पर गेंद बाजी करनी है कहां नहीं करनी है margin of error इतना कम देते थे विरेंडर सहवाग की अगर गेंद लेंसे थोड़ी बहुत भटती ही तो फिर वोसी मारे खाके बाहर ही गेंद मिलेगी और आपकी बड़ी बेजती होती थी उन्होंने का कि कई मौकों पर हमने उनको आउट करने की कोशिश की short third man पर third man deep third man पर खिलारियों को लगा कर लेकिन उसके बाबजूत भी सहवाग की बलेबादी ऐसी रही कि जिसकों की भुलाएं नहीं भूल सकते हैं और उने का कि यह उनकी खासियत थी एक तरफ सचीं तेजल कर दूसरी तरफ विरेंडे सहवाग जिसस अंडाज में बाटिंग करते थे बड़ा मुश्किल होता था उनको आउट करना लेकिन विरेटली का ये कहना है कि विरेंडिस है बाग जिस सरीके से बैटिंग करते थे उमीद करते हैं कि हिंडिया में और भी क्रिकेटर्स उसी को देखते हैं उनी को देखकर उसी स्टाइल में बैटिंग करते हुए नसर आएंगे सब्स्पाइब कर विडिए ला